हेलो दोस्तों वेल्कम बेक टू माई यूट्यूब चैनल तो दोस्तों आज मैं आ चुका हूँ जो खंडवा और सनावत के बीच जो मिटर गेज ट्रेन को ब्रॉड गेज लाइन में कंवर्ट किया जा रहा है मिटर गेज जो लाइन थी उसकी अपडेट लेकर तो दोस्तों देख सकते हैं कि जो लाल चोकी रेलवे गेट पर काम जो है किस तरीके से किया जा रहा है और यहां पर देख सकते हैं कि रोड के लिए जो है दोस्तों लेवल बना दिया गया है यह आप जो है दोस्तों नाक्चून साइड देख रहे हैं और यह एक लेवल बना दिया गया ह और देख सकते हैं और यहां पर जो है दोस्तो जो में रोड का वाला पार्ट जो है वहां पर पानी निकलने के लिए जो है उसकी भी तैयारी कर दी गई है एक ब्रीज डाल दिया गया है दोस्तो आप देख सकते हैं और इधर भी जो दोस्तो ब्रीज डालने की तैयारी है जो बारिस का पानी निकलने के लिए तो आप देख सकते हैं और यह मोगट रोड वाला पार्ट है दोस्तो उधर भी जो है डिग यानि गड़े खुद दिये गए हैं ताकि जो आप छोटे-छोटे पुलिया देख रहे ह सबसुक्रीड करेगा कुछ इस तरीके से और इधर ऑस्तों यह जो रेल्वेल लाइन जाएगी यह सनावत की ओर जाएगी और इस तरफ जो जाएगी दोस्तों इस्तायगि है कि वह खंडवा सिटी की और जाएगी तो यह जो है दोस्तों यहां पर काम का अपडेट है अभी और आईए हम आगे भी आपको दिखाते हैं कि यह देख सकते दोस्तों इधर जो है एक तरीके से गड़े कर दिये गए हैं मतलब लेवल बना दिये गए दोस्तों और यहीं से जो है रेलवे गेट जो है लाल चोकी की ट्रैफिक निकलेगी अभी दस दिनों के लिए बंद कर दिया गया है और यह अभी अभी का अपडेट है मतलब काम बहुत तेज किया जा रहा है क्योंकि 12 में जब पानी आएगी नाले का आ आगे से तो यहाँ पे पानी जो है जाम हो जाएगा उसी के कारण यह नाले का काम पहले किया जा और फिर रोड का लेवल बना कर यहां पर ट्रैफिक चालू कर दिया जाएगा और यह जो है आप देख सकतें दोस्तों यह जो है गेट चालू होने के बाद जो केविन रहेगी गेट में वह और यहां से वह ड्यूटी करेंगे और गेट को ऑपरेट करेंगे और आगे आईए आपको दिखाते हैं कि आगे क्या काम हुआ है यह आपो देख सकते हैं यह केविन वाला पार्ट और यह रोलर वगेरा जो हैю खड़े जो आभी टाइम होगा तो उनका और यह करेंगे उनके टाइम के नुसर काम एक करेंगे तो यह जो है दोस्तों खंडवा और समावत के बी और उधर जो दोस्तो मालगाड़ी भी चल रही है आहमदपूर खेगाओं जो जन्ती के पास उधर से सनावत की और जो यह खंडवा बाइपास से लेकर अपना खंडवा सिटी के बीच में जो काम बचा हुआ था उसी को यहां पर किया जा रहा है आप यहां पर देख सकते हैं दोस्तों की जो बारिष के पानी निकलने के लिए इतर नाला यहनि गट्र निर्मान का काम किया जा रहा है रeलवे कि MICHAEL आप यह देख सकते नोस्तों है यह है और यह जो है नाला निर्मान का काम जो है द्र रमेश्वर पुलिया तक फो के जाएगे और ताकि वारिस के पान चाहिए और आप देख सकते इस काम को आगे तक बढ़ाया जा चुका है यानि इसका जो प्रगती है तेज है और यहां पर काम जो है बहुत तेज चल रहा है और इधर जो है आपका लाल चो की रिल्वे गेट का काम चल रहा है और जब यह गटर निर्मान का काम जो है दोस्तो तो खतम हो जाएगा तो उसके बाद जो है इस पे गिट्टी डाल कर रेलवे लाइन बिछाने का काम किया जाएगा और जो रतलाम मंडल का टार्गेट है जून 2022 तक कम्प्लीट करने का उसी को फॉलो करते हुए रतलाम मंडल ने यह काम को पेज कर दिया है तो दोस्तो इसी त सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सेर कर दीजिएगा अपनी दोस्तों के साथ इसी तरीके की वीडियो के लिए जब तक के लिए जाए हैं